नमस्कार, मैं हूं आंचल सिंह और आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें, गोवा के जिला परिषद चुनाव पर सबकी नजर थी और चुनाव का रिजल्ट आ रहा है और सबकी नजरें वहीं पर बनी हुई थी। ये कहा जा रहा था कि जो भी परिणाम आएगा उससे यह तय किया जाएगा कि विधानसभा जो चुनाव होने वाले हैं 2022 में उसके नतीजे वही रहेंगे। तो बिल्कुल वही हुआ है जो आंकड़े लगाए जा रहे थे और जो ये कहा जा रहा था कि BJP का पलड़ा भारी रहेगा। तो BJP ने सभी पार्टियों को पीछे छोड़ते हुए जिस तरीके से रिजल्ट आए हैं, अड़तालीस सीटें थी, उसमें से चौवालीस सीटों के जो रिजल्ट अभी इस वक्त हमारे पास हैं उसमें से इकतालीस सीटों पर BJP ने चुनाव लड़ा था, जिसमें से तीस सीटों पर BJP आगे चल रही है या जीत चुकी है। तो इस वक्त के जो आंकड़े हमारे सामने हैं वो साफ ये बता रहे हैं कि एक बार फिर विधानसभा में BJP की सरकार आने वाली है। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो इस पर मीम्स भी कई सारे बन रहे हैं राहुल गांधी और आम आदमी पार्टी को लेकर। जी हाँ, आम आदमी पार्टी लास्ट टाइम भी जीरो थी और इस वक्त भी जीरो है। तो ये बहुत बड़ी खबर है। इस वक्त हमारे पास हैं टोटल जो सीटें हैं अड़तालीस, अड़तालीस सीटों में चौवालीस सीटों के जो रिजल्ट हैं, Congress किस तरीके से उसको चार सीटें मिली हैं। इसके साथ ही बाकी जो पार्टियां हैं, चाहे वो एमजीपी हो, एनसीपी हो या इंडिपेंडेंट हो, उन सबको जिस तरीके के आंकड़े मिल रहे हैं, जो निर्दलीय हैं उनको छः सीटें मिल रही हैं, एनसीपी को एक सीटें, इसके साथ ही एमजीपी जिसको तीन सीटें और Congress चार सीटों पर सिमट कर रह चुकी है। तो हैदराबाद और इसके साथ ही राजस्थान के बाद अब गोवा में भी भगवा लहरा रहा है और एक बार फिर करारी हार Congress की हुई है। ये कहा जा रहा था Congress की तरफ से, आम आदमी पार्टी की तरफ से भी कि हम गोवा में बढ़त बनाएंगे, लेकिन इस वक्त के जो नतीजे हैं वो साफ कह रहे हैं कि ना तो राहुल गांधी से होगा ना ही केजरीवाल से हो पाएगा। केजरीवाल को लेकर लगातार मीम्स बनाए जा रहे हैं, क्योंकि इससे पहले जिस तरीके से उनके पार्टी के नेताओं ने बयानबाजी की थी, बड़े बड़े दावे उनकी तरफ से किए गए थे और ये कहा गया था कि अब जिस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी और बाकी चीज़ों को लेकर मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल काम कर रहे हैं, इससे हमें गोवा में बढ़त मिलेगी। अब ये सारी चीज़ें जो उनके नेताओं की तरफ से दावा की जा रहा था, तो उसकी सबकी पोल खुल चुकी है और एक बार फिर BJP भारी मतों से जीत रही है। ये जो आंकड़े हैं वो बहुत ही आगे हैं, क्योंकि एक अगर हम केंद्र में जो सत्ता है उस पर देखें और विपक्ष, तो यहाँ पर हम बात करेंगे बड़ी पार्टियों की, यानी कि Congress की और BJP की। तो यहाँ पर जो आंकड़े हमारे पास इस वक्त तीस से ज़्यादा जो सीटें हैं वो BJP के खाते में जाते हुए सीधे सीधे दिख रही हैं। इसके साथ ही अगर हम बात करें तो Congress के खाते में जो चार सीटें मिली हुई हैं, इससे ये साफ दिखाई दे रहा है कि BJP और Congress में किस तरीके से जो फासला है वो साफ दिखा रहा है कि आने वाले जो विधानसभा के चुनाव हैं उसमें किसको फायदा होने वाला है और कौन सी पार्टी आएगी। तो यहाँ पर जो पहले ये कहा जा रहा था कि BJP बढ़त बनाएगी, BJP के पक्ष में माहौल है, लेकिन यहाँ पूरी तरीके से सुपड़ा साफ हो चुका है बाकी पार्टियों का और BJP सबसे आगे निकल चुकी है। इससे पहले हमने देखा कि हैदराबाद में जिस तरीके से BJP ने अपना खाता खोला था और तभी ये कहा जा रहा था कि दक्षिण भारत की जो राजनीति है उसकी शुरुआत हो चुकी है। इसके साथ ही नगर निगम चुनाव में BJP ने जिस तरीके से प्रदर्शन किया था उसको लेकर BJP ने जश्न भी मनाया था, क्योंकि वहां पर जो सीटें थीं उसमें से जो 49 सीटें BJP को मिली, इससे ये देखा जा रहा था कि पहली बार BJP को इतनी सीटें मिली हैं। इससे पहले हमने देखा कि चार सीटों पर सिमट कर BJP रह गई थी और उसके बाद अड़तालीस सीटें हैदराबाद में लेकर आती है। राजस्थान में हमने देखा कि Congress का किस तरीके से सूपड़ा साफ हो गया और BJP किस तरीके से आगे निकल चुकी, जबकि राजस्थान में ये ट्रेंड रहा है कि जिसकी विधानसभा में सरकार रहती है, जिसकी जो विधानसभा में जिसके पास सीटें रहती हैं, वही पंचायत चुनाव में भी वही अच्छा प्रदर्शन करता है, उसकी सीटें आती हैं। लेकिन इस बार जो ट्रेंड था वो भी उलट हो गया है। तो आने वाले दिनों में ये साफ दिखा देखने को मिल रहा है कि BJP की बढ़त लगातार हो रही है। वैसे अगर हम बात करें तो देश में कई ऐसे मुद्दे हैं जिसको भुनाने की कोशिश विपक्ष कर रहा है, किस तरीके से भ्रामक खबरें फैलाई जा रही हैं, लेकिन उस सब का असर नहीं पड़ रहा है। जिस तरीके से प्रधानमंत्री Narendra Modi, गृह मंत्री Amit Shah काम कर रहे हैं, वो धरातल पर दिखाई पड़ रहा है। जनता जो है वो प्रधानमंत्री Narendra Modi, गृह मंत्री Amit Shah के साथ है। गोवा का जो चुनाव परिणाम आया है इससे BJP में तो जश्न है ही, इसके साथ ही अगर हम बात करें तो Congress के लिए बहुत बड़ी नाकामी है। एक तरीके से राहुल गांधी और आला कमान जो भी है उनकी पोल खुल जाती है कि जिस तरीके से वो भ्रामक चीजें फैला रहे हैं और बार बार वो ये कहते हैं कि BJP अच्छा काम नहीं कर रही है, वो जनता के भलाई में बिल पास नहीं कर रही है, तमाम ऐसे आरोप उन पर लगाए जाते हैं। तो हर बार BJP यही कहती है कि जब चुनाव आएगा तो आप लोगों को पता चल जाएगा, और वही हो रहा है। हैदराबाद में भी वही हुआ है, राजस्थान में भी वही हुआ है और अब गोवा में भी वही हो रहा है। अब हम यहाँ पर देख रहे हैं एक पार्टी जिसने सत्तर सालों तक केंद्र में बैठी हुई थी और आज उसका जो प्रदर्शन है वो किस प्रकार का प्रदर्शन है, यही हैदराबाद में भी देखने को मिला था, यही राजस्थान में भी देखने को मिला था और यही देखने को मिल रहा है गोवा में। तो ये सारी जो चीजें हैं वो दिखाता है कि देश में कितना भी कोशिश विपक्ष कर ले, जो राहुल गांधी Sonia Gandhi लगातार कोशिश कर रहे हैं जनता को मूर्ख बनाने की, ये नहीं होगा। और जनता लगातार जो काम किए जा रहे हैं BJP की तरफ से, जो काम किए जा रहे हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi की तरफ से, वो धरातल पर दिख रहा है और इसीलिए जनता उनको समर्थन कर रही है। इसके साथ ही अगर हम बात करें राजस्थान के पंचायती राज चुनाव में Congress के जो परिणाम आए हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं रहे हैं। जो बड़े बड़े इनके दिग्गज हैं उसमें उन उनके जो क्षेत्र रहे हैं, उनके जो गढ़ रहे हैं, उसमें बड़ा झटका Congress को लगा है। चुनाव में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की BJP के गढ़ में भी नहीं चली। BJP ने एक बार फिर पंचायत चुनाव में अपना परचम लहराकर अपने किले को सुरक्षित रखने में कामयाबी हासिल की, लेकिन जो गढ़ रहे हैं Congress के, उसमें Congress के लिए अच्छा संदेश नहीं आया, चाहे वो सचिन पायलट का रहा हो या फिर डोटासरा का, जिस तरीके से उनको प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया था उसके बाद ये उम्मीदें थी कि अपने क्षेत्र में वो Congress को जीत दिलाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ है। अब इस ये जो चाहे वो हैदराबाद हो, राजस्थान हो या फिर गोवा हो, इसके जो परिणाम आ रहे हैं ये बता रहे हैं कि आने वाले जो गोवा के विधानसभा चुनाव है 2022 में, वो तो परिणाम आ गया है BJP BJP के पक्ष में, क्योंकि पहले से ही जो विश्लेषक हैं वो कह रहे थे, ये हम इसलिए बार बार कह रहे हैं क्योंकि जो चीज़ें हैं वो क्लियर हो रही हैं कि यहाँ पर विपक्ष जो भ्रामक चीज़ें फैला रहा है। एक बार राहुल गांधी, Sonia Gandhi सभी उन लोगों को ये लग रहा है कि इस तरीके की जो हरकतें उनके तरफ से की जा रही हैं तो ये जनता का मूड बदलने की कोशिश हो सकती है। इससे पहले आपने देखा कि एक झूठ फैलाया गया राहुल गांधी, प्रियंका गांधी वाड्रा की तरफ से कोरोना वायरस के महामारी के समय और इस वक्त किसान बिल को लेकर। इससे पहले कई सारे ऐसे बिल पास हुए हैं, हर बिल पर एक नया बखेड़ा इन लोगों ने खड़ा किया। इसके साथ ही पाकिस्तान में जिस तरीके से तख्ता पलट करने की कोशिश की जा रही है, वो विपक्ष नहीं चाहता कि इमरान खान ज़्यादा लंबे समय तक रहें और वहां पर कामयाबी भी उनको मिल रही है। लेकिन वही कोशिश यहाँ पर भी विपक्ष करना चाहती थी। लेकिन Congress को ये पता होना चाहिए कि मजबूती के साथ देश की जनता प्रधानमंत्री Narendra Modi के साथ खड़ी हुई है, तो वो कितनी भी साजिश कर ले और राहुल गांधी को बड़े बड़े सपने आ लें, लेकिन सच्चाई जो है वो साफ पता चल जाती है चुनाव में। तो चुनाव जिस तरीके से परिणाम आ चुके हैं और उसमें केजरीवाल की जो सच्चाई है, आम आदमी पार्टी की जो सच्चाई है, जो किसान बिल पर राजनीति कर रहे हैं, और इसके साथ ही Congress की जो सच्चाई है वो पता चल रही है। इसके साथ ही समझदार हो जाना चाहिए शिवसेना को भी, क्योंकि आने वाले दिनों में यही हाल Maharashtra का भी होने वाला है। बीएमसी के चुनाव 2022 में आने वाले हैं और उनको देखना होगा कि परिणाम क्या आते हैं। इसके साथ ही लास्ट टाइम जिस प्रकार का प्रदर्शन आम आदमी पार्टी कर रहा है कि जीरो सीटें उनको मिली हैं, इस वक्त भी उनको जीरो सीटें मिली हैं और और इसको लेकर लगातार आम आदमी पार्टी के नेता राघव चड्ढा को ट्रोल किया जा रहा है, क्योंकि राघव चड्ढा ने जिस तरीके से इन कई सारे मुद्दों को उठाकर उन्होंने बताया था कि अब गोवा में आम आदमी पार्टी अच्छा करने जा रही है और गोवा में हम बहुत ही अच्छा प्रदर्शन करेंगे, बेहद प्रदर्शन अच्छा रहेगा, तमाम उनके तरफ से दावे किए गए थे। लेकिन अब सभी जो दावे किए जा रहे थे उन सबकी पोल खुल चुकी है, सारे दावों की हवा निकल चुकी है। अब ये जो आंकड़े हैं ये साफ बता रहे हैं कि आने वाले दिनों में विधानसभा में BJP की सरकार गोवा में बनने जा रही है और इसके साथ ही लोगों का जो लोगों का जो रिएक्शन आ रहा है उस पर भी हम बात करेंगे। कई सारे ऐसे लोग हैं जो ये लिख रहे हैं कि जो प्रदर्शन है इस पर 48 सीटों में उसमें 30 प्लस BJP जिसमें लीड कर रही है और जीत के ओर अग्रसर है। इसके साथ ही Congress चार, एमजीपी तीन और आम आदमी पार्टी जीरो, एनसीपी एक और अदर्स जो हैं उनको छः सीटें मिल रही हैं। इसके साथ ही कुछ और भी जो वहाँ पर पार्टियां लड़ रही थी उनके बारे में भी ये कहा जा रहा था कि इससे पहले किसी ने भी जो बड़ी पार्टियां हैं उन लोगों ने चुनाव नहीं लड़ा था गोवा फॉरवर्ड पार्टी को छोड़कर, लेकिन इस वक्त सभी पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं। और इसमें सबसे मजे की जो बात है, लोग जो इस पर ट्वीट कर रहे हैं ये कह रहे हैं कि राहुल और Sonia Gandhi जी गोवा में ही छुट्टी मना रहे थे, उसके बावजूद भी इस तरीके का प्रदर्शन हुआ है। तो कहीं ना कहीं BJP को जो कामयाबी मिली है उसमें हाथ राहुल गांधी का एक बार फिर है। तो जनता लगातार BJP को समर्थन करती रहेगी। राहुल गांधी और Sonia Gandhi पहले से ही गोवा पहुंच गए थे, लेकिन उसके बाद भी इस तरीके का प्रदर्शन गोवा में देखने को मिला है। तो गोवा के जिला परिषद चुनाव में केजरीवाल का जो बिजली मॉडल था, जिस तरीके से बातें की जा रही थी, वो भी कामयाब नहीं रहा और ना ही राहुल गांधी और Sonia Gandhi की जो छुट्टियां वहां पर मनाई जा रही थी वो भी कामयाब नहीं रहा। तो पूरी तरीके से BJP के पक्ष में पूरा माहौल था पहले से ही और ये कहा जा रहा था कि वही बढ़त बनाएगी और जीत BJP को ही मिलेगी, लेकिन जिस प्रकार से जीत मिली है, बम्पर जीत BJP की हुई है, सुपड़ा साफ विपक्षी पार्टियों की हुई है। तो पहले से ये कहा जा रहा था कि बहुत अहम चुनाव था ये और ये विधानसभा चुनाव 2022 के रिजल्ट के तौर पर देखा जा रहा था। तो ये बहुत बड़े आंकड़े हमारे सामने इस वक्त के हैं और ये साफ दिखाई दे रहा है कि विधानसभा चुनाव में BJP की सरकार गोवा में बन रही है और इस वक्त राहुल गांधी और केजरीवाल के लिए फिर से मंथन करने, करना जरूरी है, क्योंकि जिस तरीके से किसान बिल पर राजनीति उन लोगों की तरफ से की जा रही है सिंधु बॉर्डर पर पहुंचकर, और वैसे भी किस तरीके से लोगों को डराया जा रहा है, इस सब से देश नहीं चलने वाला और देश की जो जनता है वो प्रधानमंत्री Narendra Modi और BJP के साथ में है। तो इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताएं। इसी के साथ अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें ताकि हर अपडेट आप तक पहुंचती रहे। धन्यवाद।